Hello guys, welcome to new video. और आज हमारे साथ है 2024 Kawasaki Ninja 300 BS6 model. इसमें तीन कलर आता है भाई। तो सबसे पहले आपको कलर दिखा देता हूँ। एक हो गया लाइम ग्रीन कलर, दूसरा हो गया कैंडी लाइम ग्रीन, तो वो आप देख लो वो यहाँ पे है। तो भाई इसका थोड़ा ग्राफिक अलग है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक और इसका एक्स्ट्रा कलर है जो कि है मेटेलिक ग्रे कलर, तो वो भी आपको दिखा देता हूँ। बाकी हर फीचर्स सेम है, सिर्फ कलर का डिफरेंस है। तो आपको पहले बता दूँ मैं इस बाइक का एक शोरूम प्राइस, तो एक शोरूम प्राइस पड़ेगा आपको 3,43,000। तो प्राइस इसलिए बता दूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अगर आपको ये बाइक लेना है तो आप डायरेक्ट kawasaki Patna में आके कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी आपको सारा डिटेल यहाँ पे पता चल जाएगा। शोरूम का सारा कॉन्टैक्ट डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन प्लस स्क्रीन पे दे दूंगा। सबसे पहले इसके front look plus walk round दिखाता हूँ इस बाइक के। देखो भाई, डुअल सेटअप में हेडलाइट आता है, दोनों हेलोजन है। तो ये देखो पास से दिखा देता हूँ, ये भी हेलोजन बल्ब के साथ आता है, ये भी हेलोजन बल्ब के साथ आता है। इंडिकेटर भी देखोगे तो इसमें भी आपको इंडिकेटर हेलोजन आएगा, इस साइड भी आपको हेलोजन इंडिकेटर आएगा। फ्रंट लुक कुछ ऐसा है इस बाइक का। तो ये रहा कुछ फ्रंट लुक। यहाँ पे आपको kawasaki रेसिंग टीम का ग्राफिक प्लस ये रहा इसका टायर। ABS का ब्रांडिंग है, डुअल चैनल ABS के साथ आती है बाइक। साथ ही साथ दिखा दूँ आपको साइड प्रोफाइल, तो ये रहा इधर इस तरफ का ग्राफिक, निंजा लिखा हुआ 300, यहाँ पे 300 का ग्राफिक प्लस यहाँ पे आपको दिखेगा kawasaki. हर बाइक के निंजा के हर बाइक पे मतलब यहाँ पे kawasaki का यहाँ पे ऐसे ब्रांडिंग रहता है। ये रहा इसका एग्जॉस्ट, ये रहा राइडर और पिलियन फुटरेस्ट, यहाँ पे रहा रियर ब्रेक। ये हो गया पीछे का ग्रैब हैंडल, तो पीछे का भी लुक चेकआउट कर लो भाई। तो ये रहा भाई पीछे का लुक, सब में हेलोजन बल्ब आता है, इसमें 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 सब कुछ में। यहाँ पे भी आपको नंबर प्लेट लाइट पे भी आपको हेलोजन बल्ब आता है। इस तरफ ब्रेक हो गया, इस तरफ से तो दिखा दूँ तो यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड आ जाएगा। ये रहा पीछे का टायर, ये रहा भाई ग्रैब हैंडल तो दिखाई दिया। डुअल सीट के साथ आती है, मतलब स्प्लिट सीट है इसमें। साथ ही साथ बात करें तो भाई यहाँ पे रहा राइडर और पिलियन फुटरेस्ट। ये रहा आपका 6 गियर बॉक्स, ये रहा साइड स्टैंड, इसमें सिंगल स्टैंड आता है। इधर भी वही kawasaki का ब्रांडिंग, 300 का ब्रांडिंग, ग्राफिक रहा 300 का, निंजा लिखा हुआ व्हाइट कलर में। तो ये तो हो गया पूरा का पूरा वॉक अराउंड। ये रहा इसका फ्यूल टैंक, फ्यूल टैंक भी देख लो भाई, इस शेप में है कि मतलब अच्छा से ग्रैब करके आप बैठ सकते हो। थाई में बहुत अच्छा ग्रैब करने को बनेगा आपको, इसलिए इसका ऐसा शेप है। पूरा का पूरा एकदम फुल स्पोर्ट बाइक वाला फील आएगा आपको। इसमें आपको मिलता है सेमी डिजिटल मीटर। तो सब कुछ बात करेंगे। तो सबसे पहले अब ये तो हो गया वॉक अराउंड प्लस आपको फ्रंट लुक दिखा दिया। अब बात करते हैं भाई कि इसमें इंजन कैसा मिलता है। मेन भाई वही होता है इंजन, तो क्योंकि भाई बाइक तो चलना इंजन पे ही है। तो सबसे पहले आपको बता दूं इसमें 296 सीसी का liquid cooled 4 stroke parallel twin engine मिलने वाला है इसमें आपको। इधर से आपको पता चल जाएगा पैरेलल ट्विन इसलिए कह रहा हूँ, देखो यहाँ पे आपको दो पाइप निकला हुआ दिख रहा होगा, तो पैरेलल ट्विन इंजन है भाई। इधर आके तो भाई एग्जॉस्ट में कनेक्ट हो गया है। इस तरफ से भी देख लो, यहाँ पे भी आपको kawasaki का इंजन पे ब्रांडिंग मिल जाएगा।
तो ये रहा भाई इसका इंजन। इसके पावर का बात करूँ भाई तो इसमें मिल जाता है 38.88 bhp eight 11,000 RPM। साथ ही साथ टॉर्क बता दूं तो इसमें मिल जाता है 26.1 Nm का टॉर्क 10,000 RPM पे। तो ये हो गया भाई इसके इंजन का। इंजन भाई काफ़ी शानदार है, काफ़ी रिफाइंड इंजन है। बाकी बाइक में भाई आपको कोई कमी ऐसा नहीं मिलेगा जिससे आपको लगेगा कि भाई पैसा कुछ ज़्यादा दे दिए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं भाई इसमें कि 6 गियर बॉक्स तो बता ही दिया आपको, एक डाउन बाकी 5 अप में मिल जाएगा आपको। फ्यूल टैंक कैपेसिटी बता दूं आपको तो 17 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाता है। माइलेज अप्रॉक्स आपको मिल जाएगा इसमें 25 kmpl का। ऐसा माइलेज है और पावरफुल इंजन है तो आप सोचते होगे कि भाई इसका स्पीड कितना होगा। तो टॉप स्पीड का बात करें भाई तो इसमें आपको 160 अप्रॉक्स टॉप स्पीड मिल जाता है। अब भाई बात करते हैं इसके सस्पेंशन का। तो सबसे पहले फ्रंट से शुरू करते हैं। 37 mm का टेलीस्कोपिक फॉर्क मिल जाता है। इसका व्हील ट्रेवल का बात करें भाई तो 120 mm का व्हील ट्रेवल है इसका। फ्रंट सस्पेंशन इधर से भी देख लो और ये भी देख लो भाई, यहाँ पे सस्पेंशन के जस्ट बाजू में आपको रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके रियर सस्पेंशन का। तो इसमें आपको रियर में मिल जाता है बॉटम लिंक, मतलब मोनोशॉक है, एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलता है। यहाँ से देख लो भाई, इजीली दिख जाएगा। यहाँ पे एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलता है मोनोशॉक वाला, जो कि है bottom link unitrack with gas charge shock. Wheel travel बता दूँ इसका 132 mm का व्हील ट्रेवल है इसका। इंजन, सस्पेंशन, ग्राफिक ये सब तो देख लिए। अब बात करते हैं इसके ब्रेक का। तो देखो भाई यहाँ पे सबसे पहले देखो इसमें थोड़ा सा अलग देखने को मिलता है इसका ब्रेक कैलिपर। तो सबसे पहले उसी का बात करते हैं। एंड्योरेंस का यहाँ पे ब्रांडिंग है, साथ ही साथ यहाँ पे ABS मिल जाता है फ्रंट में। तो फ्रंट में आपको डिस्क प्लेट का साइज बता देता हूँ मैं। इसमें मिल जाता है डुअल चैनल ABS। पहले तो ये जान लो कि भाई इसमें डुअल चैनल ABS मिलता है। फ्रंट डिस्क प्लेट का बात करें तो 290 mm का डिस्क मिल जाता है इसमें। साथ ही साथ रियर का बात करें तो ये रहा इसका रियर डिस्क प्लेट। साथ ही साथ इसमें ABS भी अटैच है। एंड्योरेंस का ब्रेक कैलिपर भी आपको एंड्योरेंस का देखने को मिलेगा इसमें। 220 mm का डिस्क प्लेट मिल जाता है ABS के साथ। फ्रंट प्लस रियर दोनों व्हील आपको 17 इंच के मिल जाता है इसमें। टायर का बात करें तो आपको इसमें मिल जाता है फ्रंट टायर 110/70 R17 radial tyre मिलता है इसमें आपको। नेक्स्ट बात करते हैं इसके रियर टायर का, तो वो भी दिखा देता हूँ। तो ये रहा रियर टायर इसका 140/70 R17, यानी कि रेडियल टायर भाई 17 इंच का इसमें भी मिल जाता है। MRF का ब्रांडिंग है, यहाँ पे देख सकते हो। MRF का टायर मिलता है आपको 300 सीसी, मतलब इसमें ninja 300 में। ये तो हो गया भाई पूरा बाइक का डिटेल। बाकी आपको एक बार और देख लो इधर से, इतना ज़्यादा मतलब बल्कि सी बाइक दिखती है, लेकिन वेट आपको बता दूं मैं 179 kg ही सिर्फ है। तो परफॉर्मेंस में आपको कोई कमी होने वाला नहीं है। 179 kg भाई वेट है इसका। 300 सीसी का इंजन मिल जाता है आपको इसमें। सीट हाइट का बात करें प्लस सीट कंफर्ट का, तो स्प्लिट सीट तो बता ही दिया मिल जाता है। देखो राइडर का भी सीट कंफर्ट है, पिलियन का भी सीट कंफर्ट है। ज़्यादा कंफर्ट तो नहीं कहते हैं, बट आपको जब भी एक स्पोर्ट बाइक लेते हो तो राइडर का सीट कंफर्ट होना चाहिए। तो इसमें आपको राइडर का सीट मिल जाता है, 780 mm का सीट हाइट मिल जाता है इसमें राइडर का। साथ ही साथ इसमें बात करें ग्राउंड क्लियरेंस का, तो देख लो भाई ये रहा इसका ग्राउंड क्लियरेंस। तो स्पोर्ट बाइक पे तो ज़्यादा एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते हो आप ग्राउंड क्लियरेंस, तो इसमें आपको 140 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। अब बात करते हैं भाई कि इसमें आपको इस तरफ क्या मिलता है। देखो तो यहाँ तो हो गया भाई ये डैशबोर्ड कह लो, मतलब यहाँ से आपको सब कुछ देखने को मिलेगा जब भी आप राइड करोगे तो ये भी दिखा देता हूँ। इस तरफ तो हो गया क्लच, ब्रेक, एक्सेलेरेटर, ये तो कॉमन सी चीज़ है। यहाँ पे आपको पास लाइट मिलता है, higher beam, lower beam, indicator, horn, और यहाँ पे engine kill switch plus self start button. Semi digital meter मिलता है इसमें। यहाँ पे दो बटन मिलते हैं आपको इसको टॉगल करने के लिए। देखो यहाँ पे छोटा सा आप इसमें देख सकते हो, यहाँ पे RPM metre है, बाकी यहाँ पे स्पीड वगैरह सब कुछ, ये भी सब कुछ इन्फॉर्मेशन ही बताएगा आपको, इंडिकेटर वगैरह सब कुछ। बाकी बाइक अभी ऑन नहीं है, नहीं ऑन होता तो मैं आपको सब कुछ करके दिखाता। यहाँ पे आपको हर चीज़, स्पीड वगैरह, फ्यूल मीटर वगैरह सब कुछ इसमें देखने को मिलेगा। तो ये रहा भाई कुछ ओवरऑल वॉक अराउंड प्लस इसके कुछ डिटेल। तो आपको कैसी लगी ये बाइक इस प्राइस रेंज में, कमेंट करके बताना। बाकी आपको निंजा की कोई भी बाइक चाहिए तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो शोरूम पे। शोरूम का सारा कॉन्टैक्ट डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन प्लस आपके स्क्रीन पे दे दूंगा। तो आइए विजिट करिए भाई, देखिए अपने बाइक को, मनपसंद बाइक पसंद करिए और ले जाइए। बाकी पूरा का पूरा मैं वॉक अराउंड प्लस सब कुछ दिखाई दिया, तो अगर कुछ रह जाए तो वो आप कमेंट में पूछ लो या फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर बता दूंगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।
I want to reach 1 million. So please, subscribe. Okay, thank you.